कहीं लोग आसती के, कहीं लोग नासती के, अपने अपने इसाब से सब विचार करते हैं, सोचते हैं, चलते हैं जीवन में लेकिन एक बहुत बड़े एस्ट्रोनम और फ्रेड होईल ने बताया, कि इस एड्वांटेजियस तु बिलीव इन गॉद देन नौट तु बिलीव, प्रोफेशनली भी आप बगवान में मानो, अच्छा हियां बुरा हियां के लिए नहीं छोड़ दो, मोक्ष के लिए नहीं छोड़ दो, प्रोफेशनल तो हैं आप, वैश फेडरेशन तो हो, वैपारी तो हो, तो वैपारी के धंग से भी आप बगवान में मानो, तो भी जीवन में बहुत बड़ा लाब है, थाउजंस अन थाउजंस अफ पेपर्स वेविन रूलीज़ इन नाशनल इंटरनाशन सेमिनार्स, वैर फैट इन गॉड, मेडिटेशन, नाम्स्मरन, भगवान के मुर्ती के दर्शन, मंदिर जाना, उसके फिजिकल, मैंटल और एमोशनल लाब, सैंटिफिकली प्रूव कभी ये बात भी एक गंटे तक करेंगे, कि जो नौधा भक्ति शीमद भागवत में दीगे है, श्रवनम, किर्टनम, स्मरनम, पादसेवनम, अर्चनम, वंदम, दास्यम, सक्यम, आत्मनिवध्यम, नौ प्रकार की भक्ति, भगवान का नाम स्मरन करना, भगवान को दनवत प्रकार करना, इसके फिजिकल, मेंटल, एमोशनल लाभ कितने हैं, फर एक्जमबल, हड्डियां कमज़र हो जाती, उसको बोलते हैं, औस्टियो पॉरोसिस, जली तूट जाती है, अभी रिसर्च एक महीने पहले, हावर्ड, युनिवर्सिटी अफ पैंसिल्वेनिया में कि जो भारतिय शास्त्र में, मंदीर में जाने के बाद, मंदीर की मूर्ती को जो शास्तांग डनवत प्रनाम करते हैं, अगर वो शास्तांग डनवत प्रनाम, 11 से 15 अगर रोज करे, तो वो व्यक्ती को कभी ऑस्टियो पॉरोसिस नहीं हो सकता, युनिवर्सिटी अफ पैंस तो प्रोफेसर निवर्ड ने युनिवर्सिटी अफ पैंसिलियो ने रिसर्च किया, डिफरंट एज ग्रूप के व्यक्तियों को बिठाया, 20 विक्स का प्रोग्राम था, हर रोज 10 मिनिट मेडिटेशन में और जो भी बगवान के स्वरूप में वे मानते हो, उस स्वरूप रिजल्स ये मिले, कि जो छोटे बच्चे थे, वो रेग्यूलर 10 मिनिट रोज मेडिटेशन और भगवान का नामस्पन करते थे, उनकी मेमरी पावर 15 to 25% बढ़ गई, जो किश्वर अवस्था में थे, युवा अवस्था में थे, उनकी मेमरी भी बढ़ गई और सेल्फ भी बढ़ गया है, जो मिडल एज में थे, 35, 40, 45, 50 में, उनको जीवन में कॉन्फिदेंस बढ़ गया, और जो ओल्ड एज में थे, उनको एमोशनल सपोर्ट बढ़ गया है, एमोशनल स्टेंथ बढ़ गई, ये नामस्परंस, प्रैक्टिकली एडवांटेज, तो जो जो ब एटिवड हमारे शास्त्रों, संत और भगवान के प्रति ये आस्तिक भाव का रखना, उसमें कुछ लेना देना तो है नहीं, उसमें कुछ लेना देना तो है नहीं, ये आटिवड रखो कि भगवान है, भगवान ये सर्वे जगत के करता आरता हैं, और जो बीज कुछ करत वो हमारे मनुश्य के अच्छे के लिए करते इतना positive attitude बगवान के बारे में रखो तो बहुत शांती रहेगी, बहुत स्थीरता रहेगी बहुत स्थीरता रहेगी